हेलो एवरीवन, जय Hind and welcome to defence Wallah. My name is Rahul Parmar और आज के इस लेक्चर के अंदर हम जो Physiography थी इंडिया की उसके बचे हुए हिस्से को कवर करेंगे और साथ ही साथ धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने क्या देखा था? लास्ट लेक्चर के अंदर हम लोगों ने बात की थी बेटा किस किस के बारे में, हिमालय के बारे में बात की थी और पेनिनसुलर इंडिया के बारे में बात की थी। इस लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे नॉर्दर्न प्लेन्स के बारे में कि नॉर्दर्न प्लेन्स क्या होते हैं और कहां होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, Physiography में कौन से टॉपिक हम कवर करने वाले हैं? नॉर्दर्न प्लेन्स। ठीक है, नॉर्दर्न प्लेन्स को कंप्लीट करने के बाद फिर हम बात करेंगे कोस्टल प्लेन्स, फिर आइलैंड्स एंड लास्ट में एमसीक्यूज। इन चीजों को हम डिस्कस करेंगे इस सेशन के अंदर। तो शुरू करें? हाँ जी सर, चलिए शुरुआत करते हैं। नॉर्दर्न प्लेन्स ऑफ इंडिया मतलब उत्तर भारत के मैदान, located between Himalaya and peninsular plateau. क्या बोलते हैं कवि कि ये जो नॉर्दर्न प्लेन्स है इंडिया के, ये कहां बने हुए हैं? ये बने हुए हैं इस तरफ, तो ये रफ फॉर्म में हो गया हमारा हिमालय। ठीक है, हिमालय की तीन रेंजेस बता दी थी मैंने आपको, this Himadri, this lesser Himalaya and this Shivalik. तो इसके साउथ में, इसके साउथ में मतलब यहां पर, कहां से? पंजाब हरियाणा वाले रीजन से, राजस्थान पंजाब हरियाणा वाले रीजन से पार करते हुए पूरा central India, north central India, फिर इस तरफ गए हम वेस्ट बंगाल से आखिरी आसाम तक। तो ये जो पार्ट्स है यहां पर क्या मिलता है बेटा, इस पार्ट के अंदर हमें नॉर्दर्न प्लेन्स मिलेंगे। ये इनकी लोकेशन होगी। तो व्हाइट कलर से हिमालय है, ग्रीन कलर से नॉर्दर्न प्लेन्स है, वो ग्रीन कलर के साउथ में यहां पर आ जाता है आपका पेनिनसुलर इंडिया, जो नीचे तक जाएगा। ठीक है, तो peninsular India in the south, peninsular India in the south and Himalaya in the north. इनके बीच में यहां पर नॉर्थ में हिमालय और साउथ में पेनिनसुलर इंडिया, इसके बीच में यहां बने हुए हैं Northern plains. It is formed by alluvial deposits. It is formed by alluvial deposits brought by rivers. Alluvial deposit जो कि नदियां लेकर के आती है उससे ये बनते हैं। It is brought by, it is formed by alluvial deposits brought by river from Himalaya. जो नदियां, जो नदियां हिमालय से चल करके आती है, जो नदियां ब्लू कलर में हिमालय से चल करके आती है, ये नदियां अपने साथ साथ मिट्टी लेकर के आती है। ये नदियां अपने साथ साथ क्या लेकर के आती है? मिट्टी, और उसी मिट्टी से ये प्लेन्स बने हुए। तो it is formed by alluvial soil deposited and brought by rivers from Himalaya. This plain are approximately 3.20 lakh kilometre. ये जो प्लेन्स होते हैं, जैसे पेनिनसुलर इंडिया है, पेनिनसुलर इंडिया हमारे देश का कितना भाग कवर करके रखता है? तो पेनिनसुलर प्लेट्यू हमारे देश का एरिया कितना है? बत्तीस लाख चौसठ हजार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर। उसका आधा भाग मतलब 16 लाख, उसका आधा भाग मतलब 16 लाख स्क्वायर किलोमीटर का एरिया पेनिनसुलर इंडिया कवर करता है। अब नॉर्दर्न प्लेन तीन लाख बीस हजार, तीन लाख बीस हजार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया कवर करते हैं। कौन से? आपके नॉर्दर्न प्लेन, किलोमीटर नहीं स्क्वायर किलोमीटर है ये, ठीक है, इतना एरिया कवर करते हैं। North to the south plains are divided into Bhabar and Terai. जो नॉर्दर्न प्लेन्स होते हैं, ये हिमालय हो गया, हिमालय में के साउथ में इन्हीं नॉर्दर्न प्लेन्स को जो ग्रीन कलर्स दिखाई दे रहा, और इसके बाद जो हिमालय है बेटा, हिमालय के साउथ में इन नॉर्दर्न प्लेन्स को किस नाम से जाना जाता है? यहां पर भाभर। हिमालय के जस्ट साउथ में इन्हें भाबर नाम से जाना जाता है और उसके साउथ में इसे तराई नाम से जाना जाता है। तो नॉर्थ में क्या है? हिमालय, उसके साउथ में ग्रीन कलर से भाबर और उसके साउथ में तराई। तो भाबर और तराई नॉर्दर्न प्लेन्स हैं जो कि उत्तर से दक्षिण में उन्हें इस प्रकार से जाना जाता है। ठीक है, ओके।
ये देखिए, ये ये है एक हिमालय, ठीक है। सपोज करो दिस इज द हिमालय। मैंने इसके ऊपर defence wallah चैनल पर एक शॉर्ट भी बनाया है, अगर आपको भाबर और तराई समझने में डाउट हो तो आप प्लीज उस शॉर्ट को चेक कर सकते हैं। तो इस, ये जो पानी का ग्लास है ये है रिवर, और इस ग्लास को मैंने कहां डाला, इस ग्लास को मैंने यहां डाला, और जैसे ये पानी यहां से बहा, मतलब नदी जैसे ही बही, तो नदी के बहने के कारण इन पत्थरों के अंदर नदी छुप जाती है। तो भाबर रीजन वो रीजन होता है, Bhabar is the region, Bhabar is the region where river disappear, river disappear हो जाती है भाबर रीजन के अंदर। और Terai is the region where river reappear, फिर से निकल के बाहर आती है यहां पर। तो Bhabar is the region where river disappear and Terai is the region where river reappear. ये जो आपको फोटोग्राफ दिख रहा है this is the Terai region, जहां पर नदी फिर से निकल के बाहर आ गई है, ठीक है। तो बड़े बड़े बोल्डर्स पत्थरों के बीच में नदी डिसअपियर हो जाती और तराई के मैदानों में इन फर्टाइल प्लेन के अंदर फिर से वो रीअपियर हो जाती है, ठीक है, ओके। तो on the basis of formation of plains, on the basis of formation plains are divided into three parts. On the basis of formation plains are divided into three part. उनको हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया। कौन कौन से बेसिस, कौन से बेसिस पर? उनके बनने के बेसिस पर, मतलब जो प्लेन्स थे उनकी बनावट किस प्रकार है, इस हिसाब से हमने उनको तीन पार्ट में डिवाइड किया, ठीक है। तो कौन कौन से पार्ट? इंडस, इंडस के द्वारा बनाए गए प्लेन्स। दूसरा वो प्लेन्स जो गंगा बनाती है उनको गंगा प्लेन्स नाम दिया गया, और वो प्लेन्स, वो प्लेन्स जिनको कौन बनाता है, जिनको बनाती ब्रह्मपुत्र, उनको ब्रह्मपुत्रा का नाम दिया गया। तो बेटा यहां पर ये हो जाएंगे इंडस के प्लेन्स, ये हो जाएंगे गंगा के प्लेन्स, और ये हो जाएंगे ब्रह्मपुत्र के प्लेन्स। ये तीन प्रीडोमिनेंटली प्लेन्स पाए जाते हैं हमारे देश के अंदर, जो कंबाइनली मिलकर उत्तर भारत के मैदान या फिर नॉर्दर्न प्लेन के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है बेटा, ओके। तो Indus plain it is spread in Indus river valley. जो इंडस के प्लेन्स हैं, the plains of Indus are spread in Indus river valley. जो इंडस नदी है उस, ये जो आपको व्हाइट कलर से दिखाई दे रहा है, लाइट कलर से थोड़ा सा, these are the Indus plain. और ये कहां पर बने हुए? इंडस रिवर की वैली के अंदर बने हुए हैं। कौन सी रिवर की? इंडस रिवर की वैली के अंदर बने हुए हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई? हाँ जी सर, बात हमें समझ में आ गई, ठीक है, ओके। तो ये जो प्लेन्स होते हैं, ये प्लेन इंडस और उसकी ट्रिब्यूटरीज से मिलकर के बने हुए हैं, इंडस एंड इंडस ट्रिब्यूटरी। तो दो नदी के बीच के मैदान को दुआब कहते हैं, दो रिवर के बीच के मैदान को दुआब कहते हैं।
दुआब मतलब लैंड बिटवीन टू रिवर्स। तो यहां पर पंजाब, पंजाब, पंजाब मतलब पांच, और अब मतलब पंच दुआब मतलब पांच दुआब, मतलब पांच बार ऐसे हिस्से बनेंगे जो दो दो नदियों के बीच में आएंगे, जैसे जिनसे मिलकर के पंजाब बना है। तो क्या क्या है, कैसे कैसे, वो दुआब, वो दुआब जो बियास और सतलज के बीच में है, साउथ साइड से बता रहा हूं मैं, साउथ से नॉर्थ। तो वो दुआब जो बियास और सतलज के बीच में, मतलब कहां पर, यह है आपकी बियास और यह है आपकी सतलज। तो इन दोनों के बीच का एरिया कलर कर दूं, इन दोनों के बीच का ये जो एरिया है बेटा, दिस इज कॉल्ड बिस्त दुआब। उन दोनों के बीच का जो एरिया है सतलज और बियास के, उसे हम कहते हैं बिस्त दुआब। फिर दूसरा आता है बरी दुआब। कौन सा? बरी दुआब मतलब बियास और रावी, बियास एंड रावी रिवर के बीच का जो एरिया है उसे बरी दुआब कहते हैं। बियास और रावी रिवर के बीच का जो एरिया है उसे बरी दुआब कहते हैं। तो कहां पर है ये? इस तरफ थी बियास रिवर और इस तरफ थी रावी रिवर, इस तरफ थी बियास रिवर और इस तरफ थी रावी रिवर। तो यहां पर जो दोनों के बीच का एरिया बना, ये वाला एरिया, ठीक है, यहां नीचे की तरफ बियास है और ऊपर की तरफ रावी है। इन दोनों के बीच का जो एरिया है इसे हम क्या नाम देंगे बेटा? बरी दुआब। बरी दुआब और बिस्त दुआब समझ में आ गया, ठीक है। अगला आता रेचना दुआब। कौन सा आता अगला? रेचना दुआब। रेचना दुआब कहां है आपका? रेचना रावी और चेनाब के बीच में, मतलब ये तो हो गया आपकी रावी और ये हो गया आपकी चेनाब, दोनों के बीच में जो दुआब आएगा इसे नाम देंगे हम रेचना दुआब, ये वाला। ये कौन सा हो जाएगा? रेचना दुआब। कौन सा दुआब? रेचना दुआब। कौन सी नदी के बीच में? रावी और चेनाब नदी के बीच में आ जाएगा रेचना दुआब। अब चेनाब और झेलम, अब इसके बाद क्या आता है? चेनाब और झेलम, मतलब ये वाला हिस्सा, चेनाब और झेलम।
ये हो जाएगा छज दुआब। चेनाब और झेलम ये हो जाएगा छज दुआब। इतना समझ में आ गया? ये चार दुआब तो पांचवा कहां बनेगा? एक तरफ तो बनेगी इंडस, एक तरफ तो बनेगी सिंधु रिवर और दूसरी तरफ झेलम रिवर। तो सिंधु रिवर और झेलम रिवर, ये सिंधु रिवर और झेलम रिवर, इसके बीच में जो बनेगा ना, यहां पर सिंधु और झेलम के बीच में, this is your Sindh Sagar Doab. मेरे ख्याल से पांचों के पांचों दुआब आपको समझ में आ गए होंगे। सिंध सागर दुआब, छज दुआब, रेचना दुआब, बरी दुआब और बिस्त दुआब। ये पांचों के पांचों दुआब कहां पर है? पंजाब वाले रीजन में है और पंजाब के उत्तर वाले रीजन में। तो ये दुआब बहुत जरूरी थे बेटा हमको जानने के लिए। इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि चेनाब और झेलम मिलके कौन सा दुआब बनाती है, तो दोनों के नाम का प्रेफिक्स पहला वर्ड यूज करेंगे हम और कहेंगे छज दुआब। और छज दुआब किससे मिलकर के बनता है? झेलम और चेनाब नदी से मिलकर के बनता है आपका छज दुआब। गेटिंग माय पॉइंट बेटा? गेटिंग माय पॉइंट? हाँ जी सर, ओके। चलो आगे गंगा नदी। आगे कौन सा आ जाता? गंगा नदी। So this is the largest unit of great plains of India, stretching from Delhi to the Kolkata. मतलब ये जो यूनिट है it is the largest unit of great plains of India. हमारे देश के प्लेन्स यहां से राजधानी से लेकर के तो कलकत्ता तक, मतलब इस पूरे भाग में जितने भी आपको दिखाई दे रहा है ये एरिया, ये पूरा का पूरा area my dear students covered by covered by Ganga plains, covered by Ganga plains. This region is covered by covered by Ganga plains. कहां से? दिल्ली से लेकर के तो कलकत्ता तक। कहां से? दिल्ली से लेकर के तो कलकत्ता तक। ये तो नॉर्थ नॉर्थ का हो गया, आपने ये निकाल लिया। अब the peninsular river such as Chambal, Betwa, Ken, Son. कुछ पेनिनसुलर रिवर की, पेनिनसुलर इंडिया की नदी ये वाली यहां से।
चंबल, बेतवा, केन और सोन। ये जो व्हाइट कलर से मैं बता रहा हूं ना बेटा, ये सब रिवर्स है। ये नदियां भी अपने साथ क्या लेकर के आती है? ये नदियां अपने साथ लेकर के आती है सेडिमेंट। तो गंगा के मैदान जो है बेटा वो मात्र गंगा से मिलकर के नहीं बने हुए, वो नॉर्दर्न साइड में गंगा से मिलकर बने हुए और सदर्न साइड में उसका अंदर जो सेडिमेंट्स होता है वो सेडिमेंट्स लेकर के कौन जा रहा है? सदर्न साइड में उसके अंदर मिलने वाला सारा सेडिमेंट लेकर के जाया जा रहा है पेनिनसुलर रिवर्स के थ्रू। पेनिनसुलर रिवर्स इसके अंदर सेडिमेंट लेकर के जा रही है। ठीक है, ओके। चलिए अगला ब्रह्मपुत्र प्लेन्स। अगला क्या जाएगा आपका? ब्रह्मपुत्र के प्लेन्स। तो ब्रह्मपुत्र के प्लेन कहां होंगे? ब्रह्मपुत्रा की वैली, मतलब ब्रह्मपुत्रा की घाटी सबसे ज्यादा आपको कहां, आज ही इस लेक्चर के अंदर हम रिवर्स के बारे में पढ़ेंगे। तो ये ब्रह्मपुत्र यू टर्न मार के इंडिया के अंदर एंटर करती है। तिब्बत से जहां से निकलती है राकस लेक, मानसरोवर, वहां पर इसे सैंगपो बोलते हैं। क्या बोलते हैं वहां पर इसे? सैंगपो। तो सैंगपो वहां से ईस्टवर्ड जाती है। ईस्टवर्ड जाने के बाद हमारे देश का north east frontier association NEFA Arunachal Pradesh से हमारे देश के अंदर घुसती है नामचा बारवा से। नामचा बारवा से सदर्न साइड टर्न लेती है। टर्न लेने के बाद वेस्टवर्ड फ्लो करने लग जाती है। कहां पर? आसाम के अंदर। आसाम के अंदर वेस्टवर्ड फ्लो करती है और वेस्टवर्ड फ्लो करने के बाद इस एरिया में ये सबसे ज्यादा अपना डिपोजिशन करती है और यहां पर प्लेन्स का फॉर्मेशन करती है। इसलिए, इसलिए जो ब्रह्मपुत्र नदी है, ब्रह्मपुत्र के plains predominantly found in the state of Assam. जो ब्रह्मपुत्र नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी के मोस्ट ऑफ प्लेन कहां पर मिलते हैं? आसाम के अंदर मिलते हैं। क्यों मिलते हैं आसाम के अंदर बेटा? क्यों मिलते हैं आसाम के अंदर? आसाम के अंदर इसलिए मिलते हैं क्योंकि यहां आकर के ब्रह्मपुत्र एक्सपांड हो जाती है। ठीक है, यहां आकर के ब्रह्मपुत्र एक्सपांड हो जाती है और एक्सपांड हो जाने के बाद, यहां पर एक्सपांड हो जाने के बाद वो अपने प्लेन्स बनाती है। ठीक है, even the world's largest island Majuli, world का लार्जेस्ट जो आइलैंड है माजुली, वो भी इसी के ऊपर बना हुआ है। वर्ल्ड्स लार्जेस्ट आइलैंड जो है ना माजुली आइलैंड, वो यहीं पर ब्रह्मपुत्रा नदी के ऊपर बना हुआ है। ठीक है बेटा, तो ये वाले पॉइंट हमने ध्यान से देखना है क्योंकि ये बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट आइलैंड कहां पर बना हुआ है? आसाम के अंदर बना हुआ है, ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर, जिसे माजुली आइलैंड भी कहते हैं। ठीक है बेटा, बात समझ में आ गई? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कोस्टल प्लेन्स की बात करते हैं। कोस्टल प्लेन्स की बात करते हैं तो कोस्टल प्लेन्स में the expansion of coastal plain is between the peninsular mountain and the sea coast of India. इस बात को समझे? हाँ सर समझते हैं इसको, चलिए आओ समझते हैं।
ये क्या हो गई? ये इंडिया की कोस्ट हो गई, तट हो गया। और इस तट के ऊपर कौन से पहाड़ बने बताओ तो मुझे यहां पर? वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट, ठीक है। तो वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट और इंडिया की कोस्ट के बीच का ये जो एरिया है पिंक कलर से जो हमें दिखाई दे रहा, इस पिंक कलर से दिखने वाले एरिया को हम क्या नाम देंगे? इस रंग से दिखने वाले एरिया को हम नाम देंगे कोस्टल प्लेन्स। इस पिंक कलर से दिखने वाले एरिया को हम क्या नाम देंगे? कोस्टल प्लेन। कहां पर? ग्रीन कलर के पहाड़ों और ब्राउन कलर की तट के बीच में, एक कोस्ट और पहाड़ के बीच में जो पिंक कलर दिखाई दे रहा, that pink colour shows us the coastal plains. ठीक है, तो पहला बात समझ में आएगी, peninsular mountain, peninsular mountain and sea coast of India, peninsular mountain and sea coast of India के बीच में जो आता है that is the coastal plain. The sedimentation by both sea and peninsular river. यहां पर समुद्र भी मिट्टी फेंकता है और नदी भी मिट्टी फेंकती है, मतलब पेनिनसुलर इंडिया की नदी बह बहकर आकर के मिट्टी लाती है और समुद्र की लहर, तो बीच में जो मैदान बने हुए, इन मैदान को हम कोस्टल प्लेन मतलब तटीय मैदान कहते हैं। इंडिया के कोस्टल प्लेन्स को हमने दो पार्ट में क्लासिफाई किया गया, पहला वेस्ट कोस्टल प्लेन और फिर ईस्ट कोस्टल प्लेन। वेस्टर्न कोस्टल प्लेन और दूसरा eastern coastal plain. Western coastal plain जो वेस्टर्न साइड में है और ईस्टर्न कोस्टल प्लेन जो ईस्टर्न साइड में आते हैं। ठीक है, ओके। आगे नेक्स्ट, वेस्टर्न कोस्टल प्लेन, जो इंडिया के वेस्टर्न कोस्टल प्लेन है उनको हमने किस पार्ट में डिवाइड किया, पहले उनको लर्न करेंगे। तो हमारे देश के अंदर मिलने वाले वेस्टर्न कोस्टल प्लेन को, वेस्टर्न कोस्टल प्लेन को जो हमारी कंट्री में मिलते हैं उनको हमने the Gujarat plain, the Konkan plain, the Kannada plain and the Malabar plain, इतने नाम में विभाजित किया है। तो ये वाला पार्ट।
है ना, यहां पर मिलते हैं कच्छ प्लेन। कच्छ प्लेन मतलब रण ऑफ कच्छ, ठीक है, ये जो रण है, रण के कच्छ प्लेन है। फिर यहां पर साउथ में जो ग्रीन कलर से, this called Kathiawada plain. क्या कहते हैं इनको, क्या कहते हैं? काठियावाड़ प्लेन्स। काठियावाड़ कहां आता है? सदर्न गुजरात के पेनिनसुला में आते हैं। गुजरात में दो पेनिनसुला छोटे छोटे, एक कच्छ प्ले, प्लेन और दूसरा काठियावाड़ प्लेन, दोनों जगह है ना। फिर आता कोंकण। कोंकण कहां, कौन से स्टेट में सबसे ज्यादा है? बिटवीन दमन एंड गोवा। और दमन और गोवा के बीच में एक राज्य पड़ता है predominantly, and that country is the Maharashtra. That country is Maharashtra. तो कोंकण प्लेन कहां पर आते हैं? कोंकण प्लेन आते हैं दमन और गोवा के बीच में, दमन और गोवा के बीच में। फिर आते कन्नड़ प्लेन। फिर क्या आते हैं आपके कन्नड़ प्लेन, इसके नीचे। तो कन्नड़ प्लेन कहां आते हैं? Between Mangalore and Goa. Kannada plain कहां आते हैं? Between Mangalore in north and Goa in south. Mangalore in north, Goa in south, ठीक है। फिर इसके बाद आता मालाबार प्लेन। फिर क्या आता है? मालाबार प्लेन। मालाबार प्लेन कहां पर आता है? मैंगलोर, मैंगलोर से लेकर के तो कन्याकुमारी तक। सॉरी यहां पर, सॉरी थोड़ा सा ये उल्टा होगा तो चेंज करते हैं। Goa in north and Mangalore in south. Goa north में हो गया और मैंगलोर साउथ में हो गया। अब मालाबार प्लेन्स की बात करें तो मालाबार स्पेशली पाए जाते हैं किसके अंदर? हमारे केरला के अंदर। और इसका एंड पॉइंट होता है कन्याकुमारी। कौन सा होता है बेटा? Kanyakumari is the main plain. तो मालाबार कहां कहां तक? मैंगलोर से कन्याकुमारी तक। कन्नड़ मैंगलोर से गोवा तक। कोंकण गोवा से लेकर के तो नॉर्थ में कहां तक जाएगा हमारा? दमन तक। ये यहां है दमन, दमन दीव, दमन यहां है और डीयू यहां है, ठीक है, तो दमन तक, और फिर गुजरात प्लेन्स चलेंगे जो गुजरात की कोस्ट में चलेंगे। ठीक है बच्चा, यहां तक क्लियर है? हाँ सर, यहां तक क्लियर है। ठीक है, अब इसको कंप्लीट करने के बाद बढ़ते हैं आगे। अगला आता है eastern coastal plain. Eastern coastal plain मतलब पूर्वी तट। कौन सा तट? पूर्वी तट। तो ईस्टर्न कोस्टल प्लेन को हम समझते हैं extended from Subarnarekha river, extended from Subarnarekha river in the north to Kanyakumari in the south. ये पूरे प्लेन्स बता दिए मैंने कि यहां पर सुवर्ण रेखा से लेकर के तो कन्याकुमारी तक, जहां पर वेस्टर्न कोस्टल प्लेन और ईस्टर्न कोस्टल प्लेन आकर के टकरा रहे, केप कमोरिन। तो नॉर्थ में, नॉर्थ में यहां पर इस जगह पर सुवर्ण रेखा से लेकर तो दक्षिण में कन्याकुमारी तक। इसमें कौन कौन से प्लेन्स आएंगे? इसमें आएगा आपका कोरोमंडल प्लेन्स। कौन सा आएगा? कोरोमंडल प्लेन, ये यहां पर, ठीक है। स्पेशली ये दो राज्यों में आता है, एक तमिलनाडु, दूसरा आंध्र प्रदेश। ये हो गए नीचे नीचे के। अब फिर आता है नॉर्दर्न सरकार। नॉर्दर्न सरकार मतलब ये वाला भूभाग, ये किसके अंदर आता है? ये अगेन आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के अंदर हमें देखने को मिलेगा। फिर इसके बाद आता उत्कल। उत्कल सिर्फ और सिर्फ उड़ीसा में रहता है। उत्कल प्लेन कहां रहता है? सिर्फ उड़ीसा में रहता है। तो इतने नॉर्दर्न, इतने प्लेन्स बने हुए हैं हमारे इंडिया की ईस्टर्न कोस्ट पे। Western coastal plain, eastern coastal plain हमने देख लिया। अब ये तो हो गया हमारा वेस्टर्न कोस्टल प्लेन, ये हो गया eastern coastal plain. Western coastal plain और वेस्टर्न कोस्ट पर बनी हुई जितनी सी बीचेस है that are the rocky beaches, and the eastern coastal plain and eastern sea beaches are the sandy beaches. Why so? Because eastern side was drained by lots of peninsular river. For example, Godavari river, Krishna river, Mahanadi river, Kaveri river, Pennar river, ठीक है, इस टाइप की रिवर से ये ड्रेन होता है। Other the western coastal plain was diastrophed, मतलब वेस्टर्न घाट का एक भाग टूट के समुद्र के अंदर गया है, तो वहां पर रॉकी बीचेस मिलती है, ठीक है। तो western side rocky beaches, eastern side sandy beaches देखने को मिलेगी। आगे बढ़े, ओके। इससे पहले हम सिग्निफिकेंट की बात कर लेते हैं।
Significant of coastal plains. पहला पहला पॉइंट जो हमारे लिए यहां पर इंपॉर्टेंट है दैट इज पोर्ट डेवलपमेंट। क्या डेवलपमेंट? पोर्ट्स का डेवलपमेंट होता है यहां पर, ठीक है। Sea beaches for the tourism, tourism के लिए हेल्पफुल होती है सी बीचेस, ठीक है। तो पहला तो हो गया आपका पोर्ट्स डेवलपमेंट, दूसरा हो गया आपका सी बीचेस, ये दो इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट हो गए इस एरिया के कोस्टल प्लेन के। साथ ही साथ यहां पर मोनाजाइट सैंड मिलती है कहां पर? केरला के अंदर, जो एक एक मिनरल का ओर होती है, एक मिनरल उसके अंदर से निकलता है जिसको हम न्यूक्लियर में यूज करते हैं। तो वो जो मोनाजाइट सैंड होती है उस मोनाजाइट सैंड से कौन सा मिनरल कौन सा निकलता है, यूरेनियम या थोरियम? प्लीज कमेंट करके इसका आंसर देंगे। ये क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछूंगा, you everyone have to answer the question कि मोनाजाइट सैंड से कौन सा मिनरल हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो this is the significant of coastal plains of India. Let's move ahead to the island groups. Island groups की बात करें तो हमारा देश भारत, इसके अंदर 382 ऑफशोर आइलैंड्स हैं जो कोस्ट से दूर हैं। कितने? 1382, 1392 कोस्टल आइलैंड्स है हमारे देश के पास। कुछ कोस्टल आइलैंड्स कहां पर है? कुछ कोस्टल आइलैंड्स हैं बे ऑफ बंगाल में, और कुछ कोस्टल आइलैंड्स हैं अरेबियन सी के अंदर, ठीक है। तो एक एक करके सारे कोस्टल आइलैंड्स को हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। यहां तक क्लियर हुआ बेटा? चलिए।
सबसे पहले बात करते हैं आइलैंड ग्रुप्स में उन आइलैंड्स की, उन आइलैंड्स के बारे में डिस्कस करेंगे बेटा जो कहां पर बे ऑफ बंगाल के अंदर बने हुए हैं। तो पहले मोटे मोटे तौर पर देखा जाए तो हमारे देश में दो प्रकार के आइलैंड ग्रुप्स है, एक अंडमान निकोबार जो बे ऑफ बंगाल में है और दूसरा अरेबियन सी के अंदर है लक्षद्वीप। ठीक है, ओके। तो Andaman and Nicobar island, Nicobar island were formed due to the collision between the Indian plate and Burmese plate. Indian plate और बर्मिश प्लेट के अंदर एक कोलिजन से फॉर्मेशन हुआ था अंडमान और निकोबार का, जो अब म्यांमार के साउथ में आते हैं और कहां पर इंडिया के साउथ वेस्टर्न पार्ट में आते हैं इंडियन ओशन के अंदर बे ऑफ बंगाल में। दूसरा आता लक्षद्वीप आइलैंड, और लक्षद्वीप आइलैंड सी ऑर्गेनिज्म से कोरल के रेगुलर डिपोजिशन से जाकर के इन आइलैंड्स का फॉर्मेशन हुआ है, जिनको कोरल आइलैंड्स के नाम से जाना जाता है लक्षद्वीप आइलैंड को। ठीक है, तो लक्षद्वीप और अंडमान एंड निकोबार इन दोनों के बारे में हमने मोटे मोटे तौर पर बात कर लिया। आगे बात करते हैं अंडमान एंड निकोबार। तो Andaman and Nicobar island are situated in Bay of Bengal, जैसे कि मैंने लास्ट लास्ट स्लाइड में आपको बताया था। This archipelago is composed of almost 265 big and small island. What is archipelago? Archipelago क्या होता है? कई सारे द्वीपों के समूह को आर्चीपेलागो कहते हैं। तो दो सौ पैंसठ तरह के आइलैंड से मिलकर के बना हुआ है आर्चीपेलागो, मतलब क्या आपका Andaman and Nicobar. Combined defence services के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आइलैंड कैसे इंपॉर्टेंट है एक मिनट में आपको पता चल जाएगा, अभी देखना। ठीक है, so the Andaman and the Andaman Nicobar islands are divided into three parts. Andaman Nicobar islands जो है उनको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया। पहला नॉर्थ, फिर मिडल एंड देन साउथ। तो पहला नॉर्थ अंडमान, मिडिल अंडमान और साउथ अंडमान, इन तीन पार्ट में हमको हमने इसको डिवाइड किया है। अब Duncan passage, Duncan passage separate Andaman from South Andaman. Little Andaman को साउथ अंडमान से, ये देखो यहां पर आपका लिटिल अंडमान है और ये आपका साउथ अंडमान है, तो साउथ अंडमान को लिटिल अंडमान से शेयर करता आपका डंकन पैसेज। और क्वेश्चन, क्वेश्चन कहां गया?
उन्नीस सौ निन्यानवे में कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज ने पूछा था, समझ रहे हो? तब तक के क्वेश्चन अपने पास है कि उन्नीस सौ निन्यानवे में कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज ने पूछा था डंकन पैसेज किसे सेपरेट करता है? तो डंकन पैसेज सेपरेट करता है लिटिल अंडमान को साउथ अंडमान के साथ। लिटिल अंडमान और साउथ अंडमान को ये सेपरेट करता कौन सा? डंकन पैसेज। क्लियर है? क्लियर है सभी को? चलिए बेटा इसका हम एक छोटा सा मैप बना लेते हैं जहां से हमको ये चीजें अच्छे से समझ में आ जाएगी। पहला यहां वाला जो पार्ट हो जाएगा ये हो जाएगा नॉर्थ अंडमान। पहले क्या हो गया? नॉर्थ अंडमान, फिर ये हो गया आपका मिडिल अंडमान। फटाफट नोट करो, नॉर्थ अंडमान, मिडिल अंडमान, और फिर इसके बाद आएगा आपका लोअर या साउथ अंडमान, ठीक है। फिर इसके बाद यहां पर आएगा थोड़ा सा और साउथ में, दैट इज लिटिल अंडमान। कौन सा? लिटिल अंडमान, ठीक है। अब ये कौन-कौन किसको सेपरेट करता है, ठीक है, कौन-कौन किस-किस को सेपरेट करता है, तो हमें पहले ये याद रखना है कि साउथ अंडमान यानी lower Andaman and little Andaman were separated by Duncan Passage. कब पूछा गया है? CDS 199 में क्वेश्चन पूछा गया है। गेटिंग माय पॉइंट? इतना समझ में आ गया बेटा? अब जब ये सारे सारे अंडमान के आइलैंड्स कंप्लीट हो जाते हैं और जहां से निकोबार चालू होता है, निकोबार स्टार्ट होता है, तो it is separated by 10 degree channel, separated by 10 degree channel. कौन कौन 10 डिग्री चैनल से सेपरेट है? ऊपर के सारे अंडमान के आइलैंड और नीचे के निकोबार के आइलैंड। तो अंडमान के आइलैंड और निकोबार के आइलैंड ये दोनों ही सेपरेट होते हैं किस चीज से बच्चा? 10 डिग्री चैनल से ये सेपरेट होते हैं। इतना स्ट्रक्चर समझ में आ गया हमको, ठीक है। The Coco Strait between North Andaman and Coco Island of Myanmar. ये यहां पर जो नॉर्थ अंडमान है यहां पर, ठीक है, this is the Coco Strait.
कोको स्ट्रेट कहां पर है ये? यहां तो अंडमान निकोबार आइलैंड हो गए इंडिया के, और ऊपर यहां पर आपके कोको आइलैंड्स के बीच में, अंडमान निकोबार और कोको आइलैंड्स के बीच में, अंडमान निकोबार और कोको आइलैंड्स के बीच में क्या है बन जाएगा हमारा, अंडमान निकोबार और कोको आइलैंड के बीच में बन जाएगा क्या हमारा मलक्का स्ट्रेट। ठीक है, कोको स्ट्रेट भी बोलते हैं इसे और हम मलक्का स्ट्रेट भी बोलते हैं। पोर्ट ब्लेयर जो है अंडमान निकोबार की कैपिटल, वो साउथ अंडमान में आती है। मतलब जो साउथ अंडमान जिसे लोअर अंडमान हम कहते हैं, ये वाला पार्ट, इस लोअर पार्ट के अंदर पोर्ट ब्लेयर की जेल इस पार्ट के अंदर आता है। ठीक है बेटा, सारे समझ में आ गए? एक एक करके रिपीट करो। पहला, सबसे पहले तो कोको आइलैंड्स कौन सी कंट्री के, कौन सी कंट्री की कोको आइलैंड आपके जाएंगे म्यांमार के। इसके बाद अगला जाएगा आपका कोको आइलैंड के बाद इंडिया के नॉर्थ अंडमान। नॉर्थ अंडमान गए, North Andaman Coco Andaman islands are separated by Malacca Strait या फिर कोको स्ट्रेट। इसके बाद आया मिडिल अंडमान, मिडिल अंडमान के बाद आया आपका लोअर अंडमान, लोअर अंडमान और Little Andaman, this both are separated by Duncan Passage. Question was asked in CDS दो हजार उन्नीस सौ निन्यानवे ये। और इसके बाद, इसके बाद ये क्वेश्चन तो हमारा उसमें पूछ लिया। इसके बाद ten degree channel, ten degree channel जो होता है जो निकोबार के बीच में आता है, और निकोबार के अलावा किसके बीच में आता है आपका ऊपर से लिटिल अंडमान। तो लिटिल अंडमान और निकोबार के बीच में ये जो आता है, the question was being asked in Combined Defence Services 2011, ये क्वेश्चन इसके अंदर पूछा गया है। तो यहां पर ये मेथड पूरी क्लियर है बच्चा। हमको क्या समझना है, हमको ये जानना Coco island, North Andaman island, फिर इसके बाद middle island, middle Andaman, lower Andaman, lower Andaman and Little Andaman were separated by the Duncan Passage, Little Andaman and Car Nicobar are separated by the 10 degree channel. और इस एक ही जगह से दो क्वेश्चन आए, इसीलिए मैंने आपको बोला है that this is important part, this this is the important part. ठीक है, ओके। यहां पर हमारे पास अगला जाता है लक्षद्वीप। अगला क्या जाता है? लक्षद्वीप आइलैंड्स। तो Lakshadweep island situated in Arabian Sea. Lakshadweep island कहां पर है? अरेबियन सी के अंदर आते हैं, जो टोटल 36 आइलैंड्स का ग्रुप है। टोटल 36 आइलैंड का ग्रुप है जो 32 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया कवर करते हैं। मतलब टोटल आइलैंड कितने? 36, और एरिया कितना कवर कर रहे हैं? 32 किलोमीटर का एरिया कवर करते हैं। ये शुरुआत होती है इनकी बेटा 8 डिग्री चैनल से।
इनकी शुरुआत होती है यहां पर साउथ में 8 डिग्री चैनल से और यहां पर जाते 12 डिग्री चैनल तक, 8 डिग्री से 12 डिग्री तक ये जाते हैं, ठीक है। The main islands under the Lakshadweep archipelago are, इसके अंदर कई सारे आते हैं, जैसे कावारती आता है, अगत्ती आता है, कावारती आ गया, दूसरा हो गया अगत्ती, ओनली एयरपोर्ट, पूरे लक्षद्वीप का एकमात्र एयरपोर्ट, तो अगत्ती हो गया। फिर मिनिकोय, ये भी इसका हिस्सा है, तो कावारती, अगत्ती, मिनिकोय ये इसका पार्ट बन जाएंगे। गेटिंग माय पॉइंट बेटा? ठीक है, ओके। जैसे यहां लिखे हुए अगत्ती, मिनिकोय, आमीन, ये तीन इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं जो यहां पर मिलते हैं। कहां पर? लक्षद्वीप आर्चिपेलागो पर, जो किससे मिलकर के बना हुआ है? कोरल से मिलकर के बना हुआ है, ठीक है। सबसे छोटी यूनियन टेरिटरी है और इन लोगों की ऑक्यूपेशन है एक तो फिशिंग और दूसरा कोकोनट, मतलब कोकोनट ऑयल को बेचना, टूरिज्म इंडस्ट्री को प्रमोट करना और फिशिंग, ये इन लोगों की मेन ऑक्यूपेशन है, ठीक है। इसके अलावा कुछ छोटे मोटे आइलैंड्स हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ छोटे मोटे आइलैंड्स हैं, जैसे न्यू मूर आइलैंड यहां पर है, बांग्लादेश और इंडिया की बॉर्डर पर, यहां पर बांग्लादेश और इंडिया की बॉर्डर इस तरफ है बांग्लादेश, इस तरफ है इंडिया, दोनों क्लेम करते हैं हमारा है। क्यों? Because it has fossil reserve, it has fossil reserve. कौन कौन से फोसिल के रिजर्व्स मिलते हैं इसके ऊपर? सीएनजी मिलता है यहाँ पर, सीएनजी मतलब नेचुरल गैस यहाँ पर मिलता, कंप्रेस नेचुरल गैस डायरेक्ट नहीं मिलता, यहाँ पर नेचुरल गैस देखने को मिलता है इस रीजन के अंदर। न्यू मूरे हो गए। फिर Diu island, Diu island Daman Diu, Daman Diu island जो होता है वो भी इसी जगह पर हमें देखने को मिलता है अरेबियन सी के अंदर, ऑफ कोस्ट पर गुजरात की, ऑफ कोस्ट ऑफ गुजरात क्या देखने को मिलेगा आपको? दीव आइलैंड देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं अब्दुल कलाम आइलैंड। अब्दुल कलाम आइलैंड कहां पर मिलेंगे? Off coast of उड़ीसा। उड़ीसा की ऑफ कोस्ट के ऊपर अब्दुल कलाम आइलैंड आपको दिखाई देंगे, जिसे व्हीलर आइलैंड भी कहते हैं। यहां पर हमारा पूरा Physiography का पार्ट कंप्लीट हो जाता है, जिसके अंदर हमने Himalaya, peninsular plateau, great plains of India, coastal plains of India और आइलैंड ग्रुप्स की बात कर ली। अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं इससे रिलेटेड। सबसे पहला question, longest beach of India is situated in. India की सबसे बड़ी बीच कहां पर है? So the longest beach of India is in Chennai. Chennai के अंदर इंडिया की सबसे बड़ी बीच आती है। अगला question, which is the highest peak of Andaman and Nicobar island? तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की हाईएस्ट पीक क्या हो जाएगी? सैडल पीक। यहां पर हम नोट भी कर लेते हैं हमारे नोट्स के अंदर। सैडल पीक इसकी हाईएस्ट पीक हो जाएगी। ठीक है बच्चा, चलिए ये हो गया हमारा आंसर। इसके बाद अगला question, which one of the following coast of India is located between Krishna Delta and Cape Comorin? Krishna Delta and Cape Comorin. Cape Comorin क्या होता है? ये इंडिया की सबसे सदर्न मोस्ट पार्ट, इसे बोलते हैं कैप कोमोरिन। ठीक है, तो एक तरफ तो हो गया हमारा कैप कोमोरिन, एक तरफ कैप कोमोरिन और यहां पर कृष्णा डेल्टा। इसके बीच में जो आए, इसके बीच में जो आइलैंड, जो कोस्ट, कोस्टल एरिया आता है उसे हम बोलते हैं बेटा कोरोमंडल कोस्ट। इन दोनों के बीच में जो आता है that is the Coromandel coast. ठीक है, अगला, the maximum rainfall in India is received by. India के अंदर मैक्सिमम अमाउंट में रेनफॉल किसके थ्रू होती है? तो दिस इज द इंडिया, और इंडिया के अंदर इस तरफ से आने वाली हवाएं, मतलब south west monsoon cause maximum rainfall. कौन मैक्सिमम रेनफॉल करा रहा है इंडिया के अंदर बच्चा? तो करा रहा है आपका south west monsoon. Next question की तरफ बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है आपका, which one of the following mountain range is spread over only one state in India? ऐसी कौन सी माउंटेन है जो भारत के एकमात्र स्टेट के अंदर फैली हुई है? अरावली कहां पर है? राजस्थान।
राजस्थान, गुजरात, गुजरात, दिल्ली और कुछ पार्ट हरियाणा। सतपुड़ा महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश। सह्याद्री गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरल, इतनी जगह। But Ajanta the only mountain situated in one state, this is Maharashtra. तो सी हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो यहां पर हमारा Physiography का पार्ट कंप्लीट हो जाता बेटा। आज हम ड्रेनेज का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन जानेंगे और फिर आगे अगले लेक्चर के अंदर ड्रेनेज के बारे में पढ़ेंगे। तो ड्रेनेज होता क्या? ड्रेनेज का मतलब होता पानी का प्रवाह, एक तरह से दूसरी तरफ जो पानी बहता है उसे हम ड्रेनेज कहते हैं। ठीक है, so the flow of water in a definite direction, पानी का एक किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में बहना। The network of such channel is called as drainage. पानी का किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में बहना आपका हो जाता है चैनल, और कई सारे चैनल का नेटवर्क, कई सारे चैनल का नेटवर्क मिलकर के बनाता है एक drainage system. Number of channels का जो नेटवर्क है वो मिलकर के बनाता है ड्रेनेज सिस्टम। तो ड्रेनेज सिस्टम जो कुछ इस प्रकार का होता है बच्चा, ये ड्रेनेज सिस्टम कौन-कौन सी चीजों को इंपैक्ट करता है, किन-किन चीजों से बनता है। तो देयर आर सर्टेन फैक्टर, कुछ कारण है जो इन्फ्लुएंस करते हैं ड्रेनेज कैसा होगा। ड्रेनेज अलग-अलग होते हैं, कोई सा रेक्टेंगुलर होता है, कोई सा डेंड्रेटिक होता है, कोई सा ड्रेनेज आपका बार्बेड होता है। तो कौन सा ड्रेनेज बनेगा उसको कौन से फैक्टर इंपैक्ट करते हैं। तो सबसे पहला shape and structure of rock. जो शेप और स्ट्रक्चर होता है रॉक का, अगर रॉक हार्ड है तो रिवर उसे इरोड नहीं कर पाएगा तो एक अलग तरह से बहेगा। अगर रिवर, अगर रॉक सॉफ्ट है तो रिवर उसे इरोड कर देगा तो एक अलग तरह से फ्लो करेगा। तो हार्ड में फ्लो अलग होगा, सॉफ्ट में फ्लो अलग होगा, तो ये एक फैक्टर हो गया। दूसरा फैक्टर हो गया Physiography ऑफ स्लोप, उस स्लोप की Physiography. अगर वो जो स्लोप है वो स्लोप जेंटल है तो ड्रेनेज अलग होगा, एक अलग प्रकार का ड्रेनेज बढ़ेगा। अगर वही स्लोप स्टीप है मतलब बेहतरीन स्लोप है, तो ड्रेनेज कुछ अलग प्रकार का बनेगा। तो इसके ऊपर भी ड्रेनेज बहुत ज्यादा इंपैक्ट करता, बहुत ज्यादा डिपेंड होता है। बात समझ में आ गई। तीसरा point, important point, the quantity of flowing water. जो पानी बहता है उस पानी की क्वांटिटी क्या है, क्वांटिटी ऑफ फ्लोइंग वाटर। तो क्वांटिटी ऑफ फ्लोइंग वाटर के अंदर क्या आ जाएगा, अगर पानी बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा पानी जाता है तो ड्रेनेज पैटर्न कुछ अलग बनेगा, और अगर पानी कम जाता है तो ड्रेनेज पैटर्न पतला बनेगा। तो ड्रेनेज के जो पैटर्न होते हैं इन फैक्टर के ऊपर डिपेंड करते हैं। अगला टाइम पीरियड ऑफ फ्लो। जैसे कोई कोई सी नदियां ऐसी होती है जो सिर्फ गर्मी में बहती है, तो उसका जो, जो, जो सिर्फ बारिश में बहती है, तो वहां पर गर्मी में सूखा पड़ा होता तो ड्रेनेज सिस्टम अलग होगा। वही कुछ नदियां ऐसी होती है जो सिर्फ और सिर्फ बारिश और ठंड में बहती है, जैसे कि हिमालयन रिवर, तो उसका ड्रेनेज सिस्टम अलग होगा। बारिश में तो, बारिश में क्यों बहेगी, बारिश में तो बहेगी, बारिश और गर्मी में बहती है। बारिश में तो क्यों बहेगी, क्योंकि रेनफॉल होगी, और गर्मी में क्यों बहेगी, क्योंकि बर्फ पिघलेगी। तो इस तरह से वो ड्रेनेज पैटर्न भी बनेगा। बात समझ में आ गई? हाँ सर समझ में आ गई। ओके, अब यहां पर हमारे पास कुछ तरह के ड्रेनेज पैटर्न है। सबसे पहला ड्रेनेज पैटर्न है that is dendritic drainage pattern. लिखो, हेडिंग लाओ, डालो, डेंड्रिटिक ड्रेनेज पैटर्न। अब dendritic drainage pattern is like a tree, like a tree. कैसे? ये एक मेन नदी है, इस मेन नदी से उसकी एक ट्रिब्यूटरी जुड़ी। ट्रिब्यूटरी का मतलब होता सहायक नदी, ट्रिब्यूटरी का मतलब होता सहायक नदी। अब इस ट्रिब्यूटरी से एक और ट्रिब्यूटरी जुड़ी, इधर भी एक ट्रिब्यूटरी जुड़ी, फिर एक और, फिर इससे एक और, फिर इससे एक और। तो जैसे पेड़ की टहनियां होती है, पेड़ की ब्रांचेस होती है, ठीक उसी टाइप से होती है। तो एग्जाम्पल देख ले इसका, गंगा रिवर सिस्टम। कैसे? ये तो हो गई मेन रिवर गंगा। अब गंगा की एक ट्रिब्यूटरी है, ट्रिब्यूटरी थोड़ी सी पतली होगी इससे, दैट इज यमुना। अब यमुना की एक ट्रिब्यूटरी है दैट इज चंबल, और फिर चंबल की एक ट्रिब्यूटरी है, चंबल रिवर जो है, चंबल रिवर की एक ट्रिब्यूटरी है शिप्रा, और फिर शिप्रा की एक ट्रिब्यूटरी है काहन। तो काहन, शिप्रा, शिप्रा चंबल, चंबल यमुना, और Yamuna at the end of the day in Ganga. तो जिस प्रकार से एक पेड़ होता है, जिस प्रकार से, जिस टाइप से एक पेड़ होता है, उसकी अलग अलग ब्रांच होती है, ठीक उसी प्रकार से जब नदी से नदी मिलती है, नदी से उसकी छोटी छोटी ट्रिब्यूटरीज मिलती जाती है, तो कुछ इस प्रकार का शेप बनता है जिसे हम डेंड्रिटिक पैटर्न कहते हैं। ये यहां पर जो दिखाई दे रहा, ठीक है। इसके बाद दूसरा जो पैटर्न आता है that is angular pattern. Angular pattern में क्या होता है, जितनी भी ट्रिब्यूटरीज है, जितनी भी ट्रिब्यूटरीज है वो मेन रिवर को एक एक्यूट एंगल के साथ जोड़ती है। एक्यूट एंगल मतलब 90 डिग्री से 90 डिग्री से छोटा, लेस 90 डिग्री से छोटे एंगल से अगर सारी ट्रिब्यूटरीज ज्वाइन कर रही रिवर को, तो that is that is the angular angular drainage pattern होगा। फिर आता रेक्टेंगुलर ड्रेनेज पैटर्न, ये इस तरह से रेक्टेंगल के फॉर्म में बहना, हर एक बार 90 डिग्री पर मुड़ना, जैसे ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है। फिर आता है रेडियल, रेडियल आउटवर्ड। कौन सा आता है? रेडियल आउटवर्ड। तो इसमें क्या होता है, एक पहाड़ से अलग अलग दिशा में नदियां निकलती है, जैसे अमरकंटक, अमरकंटक से एक तरफ तो निकली नर्मदा, एक तरफ निकली जोहिला, एक तरफ निकली सोन। ये हो गया radial drainage pattern, outward radial, ठीक है। फिर हो गया पैरेलल ड्रेनेज पैटर्न। इसमें क्या होता, रिवर की ट्रिब्यूटरीज रिवर के पैरेलल चलती है, रिवर की ट्रिब्यूटरीज रिवर के पैरेलल चलती है। फिर आता सेंट्रल डिप्रेशन, मतलब रेडियल इनवर्ट। वो कैसा था? वो था रेडियली आउटवर्ड, मतलब सेंट्रीफ्यूगल ड्रेनेज पैटर्न था, और वो सेंट्रीपीटल ड्रेनेज पैटर्न है। तो इसमें क्या करता, नदियां आकर के एक तालाब में मिल जाती है, ये आई, ये आई, ये आई, ये आई, एक तालाब में मिल जाती, और इस तालाब से आउटवर्ड जाने के लिए कोई सी नदी नहीं होती है। मतलब नदी आकर के तालाब में मिल गई, पर तालाब से बाहर की तरफ कोई नदी नहीं जा रही, दैट इज रेडियल इनवर्ट। जैसे अरल सी, अरल सी, अरल सी के अंदर अमुदरिया, सिरीदारिया, तो अमुदरिया, सिरदरिया, ये नदियां इसके अंदर आती और पानी इसके अंदर डालती जाती, बट पानी कहीं बाहर नहीं जाता। एंडोरहिक, एंडोरहिक ड्रेनेज पैटर्न बोलते हैं इसको, कि पानी किसी और जगह नहीं जा रहा। एक्सोरिक ड्रेनेज पैटर्न में क्या होता है, या फिर एक्सोरिक तालाब में, कि तालाब का पानी कहीं और बहकर जाता है, और जब तालाब के अंदर पानी उसी के अंदर खत्म हो जाए, इवापोरेशन से, उसे एंडोरहिक ड्रेनेज पैटर्न बोलते हैं, जो कि रेडियली इनवर्ट या फिर सेंट्रीफ्यूगल ड्रेनेज पैटर्न होता है। ठीक है, चलिए एक और इंपॉर्टेंट होता है जिसे बोलते हैं barbed drainage pattern. Barbed drainage pattern में क्या बोलता है, अगर रिवर इधर जाएगी, रिवर जिस डायरेक्शन में बह रही है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में ट्रिब्यूटरी उसको ज्वाइन कर रही है, मतलब रिवर के फ्लोइंग का डायरेक्शन कोई और है और जो उसकी ट्रिब्यूटरी है सहायक नदी उसको ऑपोजिट साइड आकर के ज्वाइन कर रही है। तो this is the radial drainage pattern, this is the barbed drainage pattern. ठीक है बेटा, तो this is the drainage pattern of India. बात समझ में आ गई कि किस तरह का ड्रेनेज पैटर्न होता है हमारे देश के अंदर, हमने उसको डिस्कस भी कर लिया। अब drainage system based on origin, drainage system based on origin मतलब ओरिजिन के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर या फिर उनकी लोकेशन के आधार पर मैंने हमारे देश के ड्रेनेज पैटर्न को दो पार्ट में डिवाइड किया, ड्रेनेज सिस्टम को, एक पेनिनसुलर रिवर्स और दूसरा perennial rivers. Peninsular rivers on the basis of locations, the rivers which flows on the peninsular India are termed as peninsular rivers. On the other hand, the river which flows over the Himalaya are termed as the perennial or Himalayan river. What does it mean? Perennial means वो रिवर जो पूरे साल बहती रहती है। पूरे साल बहती रहती है से क्या मतलब? पूरे साल बहती रहती है से मतलब गर्मी में जब बर्फ पिघलेगी तब भी बहेगी और बारिश में जब पानी की बरसात होगी तब भी वो बहेगी। तो ये हो जाएगी आपकी कौन सी रिवर? हिमालयन रिवर या फिर पेरेनियल। दूसरी होती है पेनिनसुलर रिवर। पेनिनसुलर रिवर का मतलब होता है वो नदियाँ जो हमारे प्रायद्वीपीय भारत में बहती है, पेनिनसुलर इंडिया में बहती है। ये नदियाँ सीजनल होती है। आपको यहां दिखाई दे रहा पेनिनसुलर रिवर के ऊपर मैंने ब्रिज और डैम बना रखा है और पेरेनियल रिवर के ऊपर सिर्फ पहाड़ों से बह रही है। तो पहाड़ से बहेगी, पूरे साल बहेगी, ये तो हो गया पेरेनियल। बट जो पूरे साल नहीं बहेगी उसका पानी हमें पूरे साल यूज तो करना पड़ेगा ना भाई। ऐसा नहीं है ना कि बारिश में नदी बही और बारिश के पानी बाद हमने सोचा हट निकल पानी, पानी गया और समंदर में मिल गया, कोई मतलब नहीं, ऐसा थोड़ी ना है। हमको प्यास तो गर्मी में भी लगेगी, खेती तो हम गर्मी में भी करेंगे। तो इस बारिश के पानी को गर्मी तक बचाने के लिए हम उसके ऊपर चेक डैम्स बना देते हैं या फिर बड़े बड़े लार्ज ग्रेविटी डैम। तो वो इस तरह से इसके ऊपर दिखाई देगा ड्रेनेज सिस्टम में। बात समझ में आ गई? ठीक है, ओके। सबसे पहले बात करते हैं हिमालयन रिवर्स के बारे में। हिमालयन रिवर्स मतलब वो रिवर्स जो हिमालय से निकलती है। तो हिमालय से निकलने वाली हमारे पास तीन बड़ी बड़ी रिवर है जो हिमालय से निकलती है। वो नदी जिन्होंने पेनिनसुलर प्लेन्स का निर्माण, जो इन्होंने नॉर्दर्न प्लेन्स का निर्माण किया था।
ये तीन नदियां कहां से निकलती है? ये तीनों नदियां निकलती है हिमालय से। कहां से निकलती है तीनों नदियां? हिमालय से निकलती है। ठीक है, इंडस रिवर, गंगा रिवर और ब्रह्मपुत्र और इन्हीं तीनों की ट्रिब्यूटरीज। ठीक है, ओके। तो सबसे पहले इसमें से बात करते हैं इंडस रिवर के बारे में। इंडस रिवर जिसको सिंधु रिवर भी कहते हैं, इंडस जिसको हम सिंधु रिवर भी कहते हैं, सिंधु रिवर जिसके नाम पर हमारे देश का नाम पड़ा हुआ हिंदुस्तान। तो इंडस रिवर जिसे हम सिंधु रिवर भी कहते हैं, जिसके नाम से हमारे देश का नाम पड़ा है, जिसके ऊपर विश्व की एक पुरानी सभ्यता थी इंडस वैली सिविलाइजेशन। ये इंडस रिवर कहां से निकलती है? इंडस रिवर जिसके बारे में इतने सारे फैक्ट्स, इतने सारे तथ्य है, इस इंडस रिवर का ओरिजिन होता है राकस लेक, मानसरोवर, तिब्बत, कैलाश रेंज। मतलब मानसरोवर जो लेक है उसके पास कैलाश रेंज के ऊपर बना हुआ बोखारचू ग्लेशियर। ग्लेशियर क्या होता है? बड़े बड़े बर्फ का पहाड़। तो बोखारचू ग्लेशियर, उस ग्लेशियर के मेल्ट होने से यह नदी बह के दक्षिण में आती है। ठीक है, और इस नदी को वहां पर कहा जाता है सिनगी खंबन। क्या कहा जाता है? सिनगी खंबन। टोटल अठारह सौ टोटल अट्ठाईस सौ संतानवे किलोमीटर की, टोटल अट्ठाईस सौ संतानवे किलोमीटर की दूरी तय करके, कहां से? इसके ओरिजिन से लेकर के, मतलब बुखारचू ग्लेशियर से लेकर के तो कराची के पोर्ट तक ये इतनी दूरी तय करती है। ये हो गया इंडस रिवर का एक बेसिक इंट्रोडक्शन कि ये नदी है, इसका ऐसे नाम पड़ा और ये इस प्रकार से बहते हुए हमारे देश की तरफ आती है। ये हो गया इंडस रिवर। हाँ जी सर, आगे जानते हैं इसके बारे में। तो Indus cut through Himalaya and enters India near Dhamchok. Indus Himalaya को कट करती है, इंडस हिमालय को कट करती है और चाइना का जो तिब्बतन रीजन है उस तिब्बतन रीजन से इंडिया की तरफ आते हुए हिमालय को कट करते हुए धामचोक नाम की जगह से हमारे देश के अंदर एंटर करती है। कौन सी जगह? धामचोक नाम की जगह से हमारे देश के अंदर एंटर करती है। कौन सी नदी? इंडस रिवर। कौन सी जगह? धामचोक। कहां पर है? यहां पर। ठीक है, It flows in China, India and Pakistan. तीन देश के अंदर फ्लो करने के कारण इसे, तीन देश में फ्लो, फ्लो करने के कारण इसे ट्रांस बाउंड्री रिवर कहते हैं। क्या कहते हैं? Trans boundary river. It receive water from Panjnad near Mithankot, Pakistan. Panjnad इंडस की पांच ट्रिब्यूटरी से मिलकर के बना हुआ है। कौन कौन सी? पहली चेनाब, झेलम, रावी, बियास और सतलज। इन नदियों से मिलकर के बना हुआ है ये पार्ट, इन नदियों से मिलकर के बना हुआ है ये part. It enter in Pakistan near Chilas. जब ये पाकिस्तान के अंदर एंटर करती इस रीजन से तो इसे कहा जाता है चिलास। इस जगह का नाम है चिलास, जहां एंटर करती है पाकिस्तान के अंदर, ठीक है। It enter into Pakistan from Chilas in Dardistan. Dardistan वाले रीजन के अंदर ये एंटर करती है। Deep gorge near hairpin valley of Nanga Parbat. Nanga Parbat के पास ये डीप गोर्ज मतलब बड़ी बड़ी खाइया और हेयरपिन वैली इस टाइप का स्ट्रक्चर बनाती है। कौन सी नदी? इंडस नदी, ठीक है बेटा। तो ये था इंडस रिवर के बारे में बेसिक इंट्रोडक्शन, ठीक है। अब इंडस की जो ट्रिब्यूटरीज है यहां से हम अगले लेक्चर के अंदर देखेंगे। जो अगला लेक्चर आएगा उसमें हम इंडस की सारी ट्रिब्यूटरीज के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। गंगा, ब्रह्मपुत्रा और बाकी पेनिनसुलर रिवर के बारे में हम अगले लेक्चर से डिस्कस करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, ठीक है बेटा। जितने भी क्वेश्चंस मैंने आपको बताए, जो भी चीजें मैंने आपको बताई, उनको प्रॉपर लर्न कर लेना, ठीक है। बाकी मिलते हैं हम अगले लेक्चर के अंदर। जय हिंद, जय भारत।